Welcome to the YouTube channel graphically. जैसा कि हम लोग compound interest के बारे में पढ़ रहे हैं, तो आज हम इसमें पढ़ेंगे installment के बारे में। देखिए installment को कैसे समझते हैं यहाँ पर। जैसे यहाँ पर मान लीजिए आपने कोई अमाउंट जो है उधार लिया, पी अमाउंट उधार लिया आपने, और आपने कुछ डाउन पेमेंट कर दी, मान लीजिए एक्स रुपये आपने डाउन पेमेंट कर दी, और जो आपके वाई रुपीज़ बचे तो X plus Y equals to P हो गया। तो आपने कहा कि जो आपका वाई अमाउंट है वो आप installment में पे करेंगे। जैसा आपका सिंपल इंटरेस्ट वाला है बिल्कुल सेम वहाँ पर यहाँ पर यही है, बस आपका जो इंटरेस्ट होगा वो आपका कंपाउंड होगा, compound interest के थ्रू। वहाँ पर सिंपल इंटरेस्ट था, तो यहाँ पर जो आपका ये डाउन पेमेंट के बाद ये वाला जो पेमेंट बचा, आप इसको installment के जब फॉर्म में भरेंगे तो आपका जो installment की हर installment की जो वैल्यू होगी वो तो फिक्स्ड होगी, बस जो उस पर लगने वाला इंटरेस्ट होगा वो डिफरेंट होगा। जैसे यहाँ पर आपको जो वाई अमाउंट है यही आपको पे करना है। ये मान लीजिए आपको एन ईयर्स में पे करना है, ठीक है। और यहाँ पर रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है पर एनम का वो मान लीजिए आर परसेंट है। तो इसका फॉर्मूला क्या बनेगा, मतलब आपको जो है वाई जो है पेमेंट करना है एन ईयर्स में installment के फॉर्म में, तो जो आपको अमाउंट पे करना होगा उस पर जैसे आपको वाई नहीं बल्कि वाई से कुछ बड़ा हुआ देना पड़ेगा, वो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आपका one plus R by hundred, आपको एन ईयर्स के लिए देना है तो ये एन हो गया। ये इतना अमाउंट आपको पे करना है installment के फॉर्म में। तो आपका जो फर्स्ट ईयर का जो installment होगा वो कितना होगा, ये होगा आपका जो आप अमाउंट चूज़ करेंगे, जो आपके installment की वैल्यू होगी, मान लीजिए वो फिक्स्ड वैल्यू आपकी जेड है, जेड आपको देना है Z one plus R by hundred interest, और जो आपका अमाउंट दोनों जुड़ गया। और यहाँ पर आपको करना क्या है, जो आपके बचे हुए आपके ईयर्स हैं उनका आपको इंटरेस्ट पे करना है। तो यहाँ पर देखिए आपने पहले मंथ में दिया तो बाकी आपके बचे हुए ईयर्स कितने हो गए, एन माइनस वन हो गए। फिर प्लस आपका जो सेकंड मंथ सेकंड installment होगा उसमें भी आप आपका जो अमाउंट रहेगा वो फिक्स्ड होगा, बट जो आपका installment हो जाएगा वो चेंज हो जाएगा, R by hundred N minus two. ऐसे ही आपका एन ईयर्स तक जाएगा। और आपका जो एनवा ईयर होगा लास्ट वाला होगा, लास्ट वाला जो आपका मंथ है उसके बाद आपको कोई पेमेंट नहीं करना है, तो डायरेक्ट आप बस वहाँ पर वैल्यू लिखेंगे जेड। और यहाँ पर जैसे आप यही लिखते थे one plus R by hundred, तो यहाँ पर आप कोई भी आपकी installment नहीं बची तो यहाँ पर पावर ज़ीरो, तो आप इसको लिखें चाहे ना लिखें, इसकी वैल्यू वन हो गई। तो देखिए इस पर बेस्ट क्वेश्चन करते हैं कि कैसे लगाएंगे ऐसे क्वेश्चंस को। तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन दिया है, Sapna borrowed some money on compound interest and return it in three years equal annual installment if rate of interest is fifteen percent per annum and annual installment is four eight double six eight zero, then find the sum borrowed. मतलब आपने क्या अमाउंट जो है उधार लिया था, मतलब यहाँ पर इस वाई की वैल्यू बतानी है कि आपने क्या लिया था। तो यहाँ पर देखिए फॉर्मूला है आपके पास वाई और आपने तीन साल के लिए लिया था तो यहाँ पर एन की वैल्यू है थ्री ईयर्स और जो आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट है ये है fifteen percent per annum, fifteen percent. तो यहाँ पर सभी वैल्यू हम लोग रख देंगे, आर एन की वैल्यू थ्री हो गई। और यहाँ पर जो आपका पर installment का जो वैल्यू है वो है installment की value four eight six six eight zero. यही अमाउंट आपका जो है बार बार आपको पे करते हैं, बट आपका जो इंटरेस्ट होता है वो डिफरेंट होता है। तो यहाँ पर हो गया four eight double six eight zero one plus यहाँ पर देखिए fifteen, fifteen by one hundred, इसकी पावर कितना हो जाएगा आपको, ये पहली installment आपकी, तो बाकी बची हुई आपकी दो इंस्टॉलमेंट्स, यहाँ पर पावर टू कर दिया हमने। फिर देखिए सेम एज आपका यही हर जगह रहेगा तो इसको कॉमन भी ले सकते हैं आप। फिर आपका नेक्स्ट मंथ के लिए क्या बचा, नेक्स्ट installment के लिए क्या बचा, वन बाई फिफ्टीन हंड्रेड की पावर वन बचा, फिर प्लस यहाँ पर वन हो गया। ये आपकी हुई थ्री installment. तो थ्री installment में जो आपकी इंटरेस्ट है वो बस चेंज हो रही है, और बाकी जो आपकी installment की वैल्यू है वो सेम है। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं बाकी सभी वैल्यूज़ हैं हमारे पास, इन, इनको कैलकुलेट कर लेंगे, इनको हम लोग कैलकुलेट कर लेंगे क्या आंसर आएगा। और यहाँ पर जो है आपका, यहाँ पर जो वैल्यू दी गई है, जब इसको हम लोग डिवाइड करेंगे तो कुछ आपका आंसर आएगा four times one two hundred, ये आपका आ जाएगा। इतना रुपीज़ आपने उधार लिया था और इसको आपने इक्वल installment के फॉर्म में अड़तालीस हज़ार अड़तालीस छियासठ अस्सी इतना आपका जो था एनुअल installment था, रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको दिया गया। तो इस तरह से आप कैलकुलेट करेंगे, हो जाएगा आपका आंसर। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, इसमें डिफरेंस की बात कही जा रही है, compound interest और सिंपल इंटरेस्ट के बीच का जो डिफरेंस है उसकी वैल्यू यहाँ पर आपको दी गई है, ये है फाइव। compound interest का जो आपका इंटरेस्ट है ये compound interest का है और ये आपका सिंपल इंटरेस्ट का है, और इन दोनों का जो डिफरेंस है उसकी वैल्यू दी गई है फाइव, और दोनों के लिए जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है मतलब सेम कोई सम है उस पर आप सेम इंटरेस्ट रेट से फाइव परसेंट की, और टाइम भी आपका सेम है। मान लीजिए कोई आपका सम पी है तो इसका जो डिफरेंस हो जाता है वो है फाइव। तो हमें यहाँ पर बताना है कि आखिर आपके पी की वैल्यू क्या है, यहाँ पर जो आपने सम जो उधार लिया हुआ है, जो लोन लिया हुआ है उसकी वैल्यू है क्या, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर बात कही जा रही है दो सालों की। आपको पता है कि अगर हम देखें कि आपका जो compound interest जो आपका इंटरेस्ट आता है उसकी वैल्यू क्या होती है, पी वन प्लस यहाँ पर मान लीजिए आपका कोई रेट ऑफ इंटरेस्ट है आर परसेंटेज, इसकी पावर टू हो जाएगी और माइनस पी, ये आपका इसकी वैल्यू होती है। और अगर आप सिंपल इंटरेस्ट वाले कम इंटरेस्ट की बात करें तो वो होता है P into R into two divide by hundred, मतलब पी इंटू टी इंटू में आर परसेंटेज, ठीक है। और यहाँ पर आपका देखिए टाइम दिया हुआ है टू, तो यहाँ पर आप टू लिख लीजिए डायरेक्ट, मतलब टू आर परसेंट. अब देखिए आप इन दोनों को घटाएंगे तो क्या आएगा, यहाँ पर आप देखिए इसको कॉमन ले सकते हैं, तो कॉमन लोगे क्या आ पाएगा, ये आ गया आपका वन प्लस आर. हम इस परसेंट को अभी थोड़ा सा यहाँ पर अभी नहीं लिखते हैं, केवल हम मान रहे हैं आर, तो जो आपका आर है वो आप समझ लीजिए आर परसेंट ही है। तो क्या हो गया, वन प्लस आर का स्क्वायर, वन प्लस आर का स्क्वायर होल स्क्वायर है और माइनस में है वन। तो इसको आप ओपन करोगे क्या आएगा, R square plus two R plus one minus one, तो R square plus two R बचा आपका। यहाँ से वन से वन कैंसिल आउट हो गया, इतना आया आपका, और इसकी वैल्यू क्या हो जाएगी टू पी आर। अब देखिए अगर आप I C minus I, I C minus I S करते हैं, मतलब compound interest वाला इंटरेस्ट आपका इतना है और सिंपल इंटरेस्ट वाला इंटरेस्ट आपका इतना है। तो यहाँ पर आप देखिए दोनों जगह पी कॉमन है, क्या आ जाएगा R square plus two R minus minus R minus two R. यहाँ से आपका देखिए टू आर से टू आर कैंसिल हो गया, कितना बचा आर स्क्वायर पी। तो देखिए है क्या इसका मतलब, यहाँ पर आप देख रहे हैं इसकी वैल्यू केवल इसके बराबर आ गई, मतलब ये जो फाइव है आपका, फाइव आपके जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है उसके स्क्वायर के बराबर है और आपका जो ये पी है जो आपने सम बोरो किया है उसके बराबर है। तो डायरेक्ट आप फार्मूला यहाँ से देख सकते हैं, आपका एक फार्मूला बन गया। तो आप यहाँ बस आपको फार्मूला रखना है अगर टाइम दो साल हो तो यहाँ पर आप इस फार्मूले से इसकी वैल्यू डायरेक्ट निकाल सकते हैं। बाकी अगर आपको नहीं भी आ रहा है तो आप यहाँ पर देख रहे हैं बिल्कुल बेसिक से है किस तरह से आया, तो आप डायरेक्ट भी देख सकते हैं और आपका फार्मूला भी आ गया यहाँ पर। अब इसकी वैल्यू निकालते हैं, क्या आएगी, फाइव है और आर स्क्वायर की वैल्यू पता है आपको, यहाँ पर देखिए इसको रेशियो के फॉर्म में बदल लेते हैं। आपका ये फाइव परसेंट ही है, फाइव परसेंट का स्क्वायर, तो फाइव परसेंट का स्क्वायर मतलब फाइव बाई वन हंड्रेड का स्क्वायर। तो यहाँ पर आप देखिए बीस आ गया वन बाई ट्वेंटी का स्क्वायर, वन बाई ट्वेंटी का स्क्वायर या one by twenty into twenty लिख दीजिए। और यहाँ पर पी है तो पी की वैल्यू कितना आ गया फोर हंड्रेड इंटू फाइव, तो यहाँ पर हो गया टू थाउजेंड। ये आपका आ गया सम जो आपने उधार लिया हुआ था। तो इस तरह से आप निकाल सकते हैं ऐसे क्वेश्चंस के आंसर। इसके बाद देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए पिछला क्वेश्चन हमने किया था दो सालों के लिए आपके सिंपल compound interest और सिंपल इंटरेस्ट का जो डिफरेंस था वो दिया गया था, बट यहाँ पर तीन सालों के लिए बात की जा रही है। मतलब मान लीजिए आपका जो तीन साल का जो compound interest है वो कुछ इस तरह से है, वन प्लस, यहाँ पर देखिए हम आर परसेंटेज को आर ही लिख रहे हैं, तो क्या हो जाएगा one plus R cube minus minus one और आपका पी कॉमन हो गया, ये आपका इंटरेस्ट है कंपाउंड वाला। और अगर सिंपल इंटरेस्ट की बात करें तो ये है कुछ इस तरह से थ्री पी आर, ठीक। अब देखिए इनका डिफरेंस, यही आपको क्वेश्चन दिया गया है, difference between simple interest and compound interest for three year at the rate of twenty percent per annum is rupees one fifty two, then what is the principal length. यहाँ पर हमें प्रिंसिपल की वैल्यू फाइंड आउट करनी है। तो देखिए इसके फॉर्मूले की अगर हम बात करें तो वो कैसे निकलेगा, यहाँ पर देखिए आप इसका अगर डिफरेंस देखें या इसी की वैल्यू पहले फाइंड आउट करते हैं तो क्या हो गया, इसको ओपन कर लेते हैं, R cube plus one minus three R और one plus R minus one. यहाँ से देखिए वन से वन कैंसिल आउट हो गया, पी है आपका इधर बचा हुआ है। और अगर आई एस या I C minus I S देखें तो इसकी क्या वैल्यू आ जाएगी, दोनों के इंटरेस्ट का डिफरेंस देखें तो यहाँ पर आप देखिए पी कॉमन है और इधर आप देख सकते हो आर क्यूब बचा और इसको मल्टीप्लाई कर दें three R minus three R square और इधर बचा माइनस थ्री आर.
सॉरी ये आपका देखिए प्लस थ्री होगा, प्लस थ्री होगा यहाँ पर, तो ये कुछ आएगा R cube plus three R plus three R square. तो यहाँ से देखिए थ्री आर से थ्री आर कैंसिल हो गया, क्या बचा थ्री। आप देखिए यहाँ पर आर स्क्वायर कॉमन ले सकते हैं, R square R plus three into में पी। ये देखिए आपका बन गया फॉर्मूला। देखिए अगर यहाँ पर हम डायरेक्ट वैल्यू रख दें तो हम इसका आंसर निकाल सकते हैं। जैसा कि हमें रेट ऑफ इंटरेस्ट यहाँ पर दिया गया है क्वेश्चन में ट्वेंटी परसेंट है, तो यहाँ पर आर परसेंटेज में ही आपका, तो ट्वेंटी परसेंट का स्क्वायर, तो यहाँ पर पहले तो इसको चेंज कर लेते हैं, ट्वेंटी बाई हंड्रेड मतलब वन बाई फाइव, मतलब वन बाई फाइव का स्क्वायर। और देखिए इसके जो डिफरेंस की वैल्यू है वो वन फिफ्टी टू दिया गया है, और आर स्क्वायर की जो वैल्यू हो जाएगी हो जाएगी वन बाई ट्वेंटी फाइव, और one by five plus three मतलब कि एट बाई पाँच तिया पंद्रह, पंद्रह एक सोलह, सोलह बटे पाँच इंटू में पी। तो देखिए पहले इसको थोड़ा सिंप्लीफाई कर लेते हैं। यहाँ से आप देखिए इसको फोर से अगर डिवाइड करते हैं यहाँ पर आ गया फोर, और इसको अगर कर दें तो यहाँ पर आ जाएगा फोर, थ्री से मल्टीप्लाई करोगे आप बारह, और बचा यहाँ पर तीन चार अठे बत्तीस, और ये देखिए थोड़ा भी सिंप्लीफाई हो जाएगा, यहाँ पर बचा टू और यहाँ पर उन्नीस, ठीक है। तो यहाँ पर हो गया उन्नीस into five into twenty five divided by two. अब देखिए काम करते हैं यहाँ पर, इसको अगर फोर से मल्टीप्लाई करें ये हंड्रेड हो जाएगा, इधर भी आपका नीचे एट बच जाएगा। देखिए ऐसा करने से क्या फ़ायदा हो जाएगा, जब आपका हंड्रेड या टेन से आप मल्टीप्लाई करते हो या डिवाइड करते हो थोड़ा सिंपल हो जाता है। तो यहाँ पर आपका बच गया, ये हो जाएगा पच्चीस गुणे चार सौ पाँच सौ, और फिर अगर आप दो से मल्टीप्लाई करो तो हज़ार हो जाएगा, मतलब इस पूरे की वैल्यू कितना हो गई वन थाउजेंड। और यहाँ पर आपको दो और मल्टीप्लाई करना पड़ेगा तो कितना हो गया sixteen, nineteen by nineteen thousand divided by आपका आ गया सिक्सटीन। अब देखिए इसकी वैल्यू जब आप कैलकुलेट करोगे तो आप इसको ईजिली जो है डिवाइड कर सकते हैं, तो इसकी वैल्यू कुछ आएगी double one eight seven point five, ये आ जाएगा आपका आंसर जो आपका सम आपने जो उधार लिया हुआ था। इसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पर देखिए सिंपल इंटरेस्ट का आपको दिया गया है पहले डेटा, फिर उसके बाद आपको compound interest का पूछा जा रहा है। तो यहाँ पर देखिए सिंपल इंटरेस्ट में दिया गया है कि दो साल का फाइव परसेंट के रेट से जो rate five percent per annum के रेट से जो आपका इंटरेस्ट है वो टू हंड्रेड है। और सेम अगर बात की जाए कि सेम रेट और सेम इंटरेस्ट के लिए तो जो आपका compound interest होगा वो कितना होगा। तो यहाँ पर देखिए पहले तो हमें सम की वैल्यू फाइंड आउट करनी पड़ेगी कितना सम है आपका। जैसे यहाँ पर जो आपका सिंपल इंटरेस्ट है उसकी वैल्यू क्या होती है, पी इंटू जो आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट यहाँ पर देखिए टू टू ईयर्स दिया गया, फाइव परसेंट है, तो two into five divided by hundred, इसकी वैल्यू दी गई है आपको टू हंड्रेड है। तो यहाँ से आप पी की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे क्या आ जाएगा, यहाँ पर है आपका टू इंटू फाइव टेन हो गया, वन ज़ीरो से वन ज़ीरो कैंसिल, यहाँ पर पी की वैल्यू आ गई टू थाउजेंड आ गई। अब सेम इसी पी की वैल्यू को लेकर के हमें compound interest की वैल्यू निकालनी है, सेम रेट ऑफ इंटरेस्ट और सेम टाइम के लिए, सेम रेट ऑफ इंटरेस्ट और सेम टाइम।
तो यहाँ पर हम पहले ए की वैल्यू फाइंड आउट करेंगे compound interest के लिए। तो ए की वैल्यू क्या हो जाएगी, दो हज़ार one plus one plus five by hundred into की पावर यहाँ पर हो गया टू हो गया। तो देखिए इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, यहाँ पर आ गया बीस और इधर आ गया आपका इक्कीस इंटू इक्कीस divide by twenty into twenty into में टू थाउजेंड। यहाँ से आप देखिए एक ज़ीरो कट गया, यहाँ से आपका बचा फोर, फोर फाइव ज़ा, यहाँ पर बचा फाइव। तो इसकी वैल्यू आपको पता है फोर फोर्टी वन होती है, फोर फोर्टी वन इंटू में फाइव, या आप इस तरह से भी लिख सकते हैं five into two divide by two. तो ये थोड़ा सा आसान हो जाएगा करने में, या दोनों तरीके हैं आपके सामने, दो दूना चार, दो दूना चार, और यहाँ पर आ गया आपका दो पंजे दस, इस तरह से आपको लिखना है, ठीक है। तो ये आ गया आपका बाईस सौ पाँच रुपये, ये आपका आ गया टोटल। और आपको पता है इतना आपका अमाउंट है, तो जो आपका आंसर आ जाएगा इंटरेस्ट का, compound interest का, वो हो जाएगा दो सौ पाँच रुपये। ये आ जाएगा आपका compound interest का इंटरेस्ट। तो आज का ये वीडियो एंड करते हैं यहाँ पर, और इसके नेक्स्ट वीडियो में डिफरेंट टाइप्स के क्वेश्चन देखेंगे।